Hello friends, welcome back to own channel stock market funda में। अब मैं बस डिस्कस करने वाले कि कल का मार्केट कैसा रह सकता है, क्या मार्केट में गैप डाउन स्टिल रह सकता है या मार्केट रिकवरी कर सकता है। देखो ये सभी चीजें डिस्कस करेंगे। आप लोगों की क्वेरीज है, अदानी ग्रुप क्रैश किया तो उसकी वजह से मैंने यहाँ पे रिसेंटली एक वीडियो रखा है, अदानी ग्रुप के बारे में नहीं देखा है, एक बार जाके जरूर देखिएगा, ठीक है। देखो मुद्दे पे आ जाते हैं। स्टार्टिंग में वन वर्ड बोलूंगा, मैंने आपको यस्टरडे ही बोला था कि मार्केट में DOW JONES के अंदर बड़ी रिकवरी आ सकती है। आप देखोगे पौने दो परसेंट अप्रोक्सीमेटली आज डाउ ऊपर है, ठीक है ना। तो ये है मल्टी ईयर सपोर्ट्स, इसका क्या, इसके पप्पा को भी बाउंस बैक जरूर करना चाहिए, ठीक है। आप ध्यान से देखो यहाँ पे DOW JONES को मंथली बेसिस पे, ठीक है, सपोर्ट मैंने आपको पहले भी बोला था ये सपोर्ट ब्रेक नहीं हुआ है। ध्यान से देखो, ये लास्ट टाइम का जो यहाँ पे हाई दिखाई दे रहा था 28,700 या 28,600 के आसपास, ठीक है, वो अभी भी ब्रेक नहीं हुआ है और वही सपोर्ट लेके बाउंस बैक किया है, ठीक है। तो ये पहले ही आपको बताया था कि मार्केट में DOW JONES में रिकवरी हो सकती है। और मोटा-मोटा आप ये समझो, जो रिटेल निवेशक है या ट्रेडर्स है, कि मार्केट में अभी रिकवरी हो सकती है, 17,500 तक मार्केट जा सकता है, ठीक है। फॉल के चांसेस ऑलमोस्ट 80% ना है, ठीक है, 80 टू 85% रिकवरी के हाई, हाई चांसेस हो जाते हैं। इवन आज देखोगे तो एफआई ने खरीदारी की है, तो सभी फैक्टर्स पॉजिटिव आना स्टार्ट हो चुके हैं, जैसा कि एसएमएफ ने आपको बताया था, ठीक है। तो ऑल इन ऑल भाई एसएमएफ के साथ रहोगे पैनिक कम होगा, ठीक है, बातें समझ में आई। लेकिन अब सर आज फॉल क्यों किया, एफआई ने तो सेलिंग की, एफआई ने तो बाइंग की है, तो फिर आज फॉल क्यों किया? डेफिनेटली क्वेश्चन तो आता है ना। देखो मार्केट में गैप डाउन की पॉसिबिलिटी थी, लेकिन मार्केट गैप डाउन ओपन नहीं हुआ, ठीक है। तो एक डेफिनेटली एक लॉजिकल रीजन होता है कि भाई गैप डाउन ओपन नहीं हुआ, होना चाहिए था, ठीक है। तो नॉर्मल सी बेसिक प्रॉफिट बुकिंग की, इवन हम लोगों ने कुछ प्रॉफिट बुकिंग की जो बीटीएसटी लिया होता है, इंट्राडे लिया होता है उसके लिए, ठीक है। तो इसकी वजह से ये बेसिक प्रॉफिट बुकिंग होती है, नॉर्मल साइकोलॉजी है, ठीक है, ट्रेडर्स की, रिटेल निवेशक की नॉर्मल साइकोलॉजी, इसकी वजह से फॉल किया, ओके। अब ये 200 डेमा के आसपास है, अगर गैप अप ओपन होगा तो चांसेस है यहाँ पे 17,100 या 17,000 को ब्रेक कर सकता है कल के दिनों के अंदर। और अगर आप देखोगे यहाँ पे गैप अप है, ठीक है। अब सर तो फिर ट्रेड कल कैसे करना है मुझे ये बता दो। देखो ध्यान से, यहां पे आपको हमेशा फोकस करना चाहिए कि अगर मार्केट फॉल करता है तो कौन सी रेंज पे फॉल करता है, ठीक है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे 16,960 से लेके 17,080 या तो 17,070, ये एक बहुत बड़ी रेंज है जो निफ्टी यहां पे ट्रेड करता हुआ दिखाई दिया है। अगर ये रेंज ब्रेक हुई तो आप ट्रेड कर सकते हैं, यानी ये मोटा मोटा आप ये समझो 17,080 को ब्रेक किया तो 17,200 तक के टारगेट आपको दिखाई दे सकते हैं अप्रोक्सीमेटली, 17,160, 17,180 वो दिखाई दे सकते हैं। तो 17,080 का इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर कल ये ब्रेक हो जाता है, 5 मिनट वेट कर लेना, अगर सस्टेन करता है तो आप ट्रेड कर सकते हैं। स्टॉप लॉस कितना होना चाहिए 17,020 का, यानी कि 60 पॉइंट का स्टॉप लॉस और वन रेशियो टू टारगेट आपको कल दिखाई दे सकते हैं, बातें समझ में? ठीक है, तो कल की ये साइकोलॉजी है, ये ट्रेडिंग सेटअप है। अगर गैप अप ओपन हो जाता है वेट कर लेना और लेवल को फोकस करना, या फिर 940 वाली स्ट्रेटेजी आप ट्राई कर सकते हैं। ठीक है, बातें समझ में? तो ऑल इन ऑल ये जरूर आप ट्राई जरूर कीजिएगा। ठीक है, अब सर मान लो स्टेबल ओपन हुआ या गैप डाउन ओपन हुआ तो क्या? तो भाई मार्केट में फॉल आ जाएगा। अगर गैप डाउन ओपन हुआ या स्टेबल ओपन हुआ तो फॉल आ सकता है। ठीक है, हम लोग क्या करेंगे, स्टेबल एंड गैप डाउन में आज का लो टूटेगा तो हम लोग शॉर्ट करेंगे, सोलह आठ सौ तक की टारगेट, यानी कि 50 पॉइंट्स का फॉल आ सकता है अप्रोक्सीमेटली। ठीक है, लेवल टूटेगा तो, वरना तो नहीं, मेरी सबसे ऊपर ही जाना चाहिए, लेकिन टूटेगा तो, तो की बात है। बातें समझ में आ गई? ठीक है, तो स्टेबल एंड गैप डाउन में शॉर्ट करना है और गैप अप में यहाँ पे वेट कर लेना है, रिकवरी हो सकती है आफ्टर नाइन थर्टी, नाइन फोर्टी। ओके, देखो डाउ जोन्स बोलते बोलते यहाँ पे दो परसेंट ऊपर चला गया। ठीक है, ऐसे में बोलता है भाई मार्केट को पुल बैक करना है, यानी कि वो करेगा ही करेगा। ठीक है, भले गैप डाउन ओपन हो, भले क्लोजिंग नीचे हो, वो करेगा ही करेगा डाउ जोन्स। ठीक है, उसको देखो ये पूरा टेक्निकल होता है, जिन बंदे को टेक्निकल नहीं पता होता उनको थोड़ी तकलीफ हो सकती है। ठीक है, हम लोगों ने आज निफ्टी में दो ट्रेड लिए थे, दोनों ट्रेड में आज मार्केट साइडवेज था, स्टिल हम लोगों ने छोटे ट्रेड किए थे, प्रॉफिट में किए थे। मार्केट साइडवेज नहीं होता तो अच्छे प्रॉफिट हो सकते थे बैंक निफ्टी के अंदर, ध्यान से देखो, बातें समझ में। तो ये चीजें आप सभी को भी फोकस करनी है, समझनी है। सेम चीज है बैंक निफ्टी के अंदर, रेजिस्टेंस कहां पे है, तो रेजिस्टेंस है यहाँ पे 38,400, 38,500 का एक रेजिस्टेंस है। मेरे लिए 38,400 का रेजिस्टेंस है, इसके ऊपर गया 5-10 मिनट सस्टेन किया तो हम लोग ट्रेड करेंगे। 38,600 एंड 38,700 तक की टारगेट बैंक निफ्टी में दिखाई दे सकते हैं। स्टॉप लॉस रखेगा 100 पॉइंट्स का, यानी कि वन रेशियो टू, सौ से 200 पॉइंट के टारगेट आपको बैंक निफ्टी में दिखाई दे सकते हैं। अड़तीस चार सौ को ब्रेक करता है। गैप डाउन एंड स्टेबल में ये फॉल करेगा तो फॉल में हम लोग शॉर्ट करेंगे, क्योंकि अड़तीस हजार का लेवल टूटेगा तो हम लोग शॉर्ट कहां से करेंगे, आज के लो के नीचे से। तो जैसे ये ब्रेक होगा सैंतीस छह सौ, सैंतीस पांच सौ आ सकता है, यानी कि 300 से 400 पॉइंट का डिप, फॉल, क्रैश ये हो सकता है। लेकिन कब? जब ये लेवल टूटेंगे। लॉजिक समझ में आ गया? ठीक है, तो मोटा मोटा ये समझो नीचे जाता है तो हम लोग भी रेडी है, लेकिन चांसेस है बड़े पुलबैक्स के, मार्केट की बड़ी रिकवरी के हो सकते हैं। Done, logic clear. अब क्वेश्चन आ जाता है रिटेल इन्वेस्टर का, सर क्या एवरेज करना स्टार्ट कर देना चाहिए? देखो अच्छे स्टॉक्स में एवरेज करना स्टार्ट कर दो, जो अगर छोटे मोटे लॉस है तो एवरेज करना स्टार्ट कर देना, ठीक है। लेकिन हाँ, ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग निफ्टी में हो सकती है सत्रह पाँच सौ, सत्रह चार सौ पे, तो वो भी आप माइंड सेट रखना अभी के लिए, ठीक है। थोड़ा एक्टिव रहना है आप लोगों को अभी के लिए।
अब देखो इंट्राडे स्टॉक डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला इंट्राडे स्टॉक है औरोबिंदो फार्मा। अब औरोबिंदो फार्मा में क्या देखना है, चार दिन का रेंज ब्रेक हुई है, यहाँ पे ट्वेंटी डेमा ब्रेक किया है, आर एस I fifty cross किया है, बंदा फाड़ सकता है, ऊपर जा सकता है। 537 के ऊपर हम लोग ट्रेड करेंगे 545 तक के टारगेट, कितने 545, ठीक है, एक परसेंट का स्टॉप लॉस। लेकिन कब ट्रेड करना है, जब ये लेवल टूटेगा तो, वरना नहीं, ठीक है। 537 ब्रेक करेगा, पांच मिनट सस्टेन करेगा तो ही, वरना नहीं। इसके ऊपर सस्टेन करना चाहिए 537 के ऊपर। ओके, सेकेंड स्टॉक है LUPIN। देखो मैं बीटीएसटी में LUPIN देने वाला था, आ, मुझे पता था कि DOW JONES में आज पुल बैक होना ही चाहिए डेफिनेटली, वो भी 300-400 पॉइंट की रैली होनी चाहिए। तो अभी देखोगे 540 की रैली है और ये कल भी पुल बैक करेगा, DOW JONES कल भी पुल बैक करेगा। लेकिन हमारा मार्केट में हॉलीडे है, ठीक है, दशहरा की, तो मैंने आज यहाँ पे इसकी वजह से बीटीएसटी नहीं दिया ताकि मान लो मैं रिस्क ले सकता हूँ, लेकिन व्हाट्सएप मेंबर्स नहीं ले सकते ना, ठीक है, तो एवरीडे थोड़ी रिस्क लेनी पड़ती है। ओके, ब्लाइंड रिस्क। ओके, अगर एक दिन भी मेरी लॉजिक गलत हो जाते तो ये सभी सेटअप पैसों के साथ कनेक्टेड है। बातें समझ में? तो कॉन्फिडेंस अलग चीजें हैं, लेकिन लॉस एक अलग चीजें हैं, हम लोग सेफ्टी के साथ जाएंगे, ठीक है, बात समझ में? अब ये स्टॉक को क्यों फोकस करना चाहिए LUPIN को, क्योंकि आर एस I sixty है, हमारा stock option strategy I am sure आप लोगों ने सुनी होगी, ठीक है, पार्ट वन। फिर एक रेंज ब्रेक करता हुआ दिखाई दिया है तो ये बंदा ऊपर जा सकता है। स्टॉक के target seven, seven thirty five, seven forty तक जा सकता है मैक्सिमम, ठीक है। लेकिन ट्रेड तभी करना जब ये सेवन ट्वेंटी सेवन को ब्रेक करता है, वरना नहीं ट्रेड करना है, ठीक है। थोड़ा सस्टेन करेगा तब पांच मिनट के अंदर। वैसे भी 200 डेमा है तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। 200 डेमा पे प्रॉफिट बुकिंग जनरली आती है, तो ट्राई करना कम क्वांटिटी में इसमें ट्रेड करना। लेकिन शायद इप्का लैब्स कल ऊपर जा सकता है, ठीक है। इप्का लैब्स भी देखोगे सिक्सटी आर एस I है, ट्रेंडिंग बन रहा है, एक रेंज ब्रेक करता हुआ दिखाई दिया ऑलमोस्ट यहाँ पे, ये पूरी रेंज ब्रेक की है, आर एस I sixty cross है, ठीक है, और फिफ्टी माफ कीजिएगा हंड्रेड डेमा को क्रॉस किया है, सेवन थर्टी माफ कीजिएगा नाइन थर्टी नाइन के क्रॉस जाते ही वन परसेंट का स्टॉप लॉस लेके इसमें भी ट्रेड किया जा सकता है। ओके, एंड आखिरी स्टॉक EICHER MOTORS। देखो आपको सबसे ज्यादा अगर फोकस करना है तो इसको फोकस करना, EICHER MOTORS, Ipca LABS and Aurobindo, ठीक है। वैसे EICHER MOTORS मुझे लग रहा है कि इजी फॉल हो सकता है। क्यों इजी फॉल? क्योंकि नंबर भले अच्छे हैं लेकिन ऑलरेडी भाग चुका था, इसकी वजह से प्रॉफिट बुकिंग है, अच्छी रेंज ब्रेक की है, वॉल्यूम्स के साथ ब्रेक की है, तो बंदा तो फाड़ेगा, क्रैश करेगा। लेकिन अगर गैप अप नहीं ओपन हुआ तो, अगर गैप अप नहीं ओपन हुआ तो, वैसे मैं इसको भी शॉर्ट देने वाला था, व्हाट्सएप मेंबर्स जानते हैं, ग्रुप डिस्कशन में हुआ था, लेकिन जैसे कि मुझे पता था कि मार्केट कल शायद गैप अप ओपन हो सकते हैं ड्यू टू DOW JONES, तो ये बंदा भी गैप अप ओपन हो जाएगा। अगर होता है तो फिर पैनिक हो जाएगा, इसकी वजह से नहीं दिया। तो हम लोग इसको इंट्राडे में ही देखेंगे। थ्री ट्रिपल फोर के नीचे हम लोग शॉर्ट करेंगे, 3400 तक के टारगेट आपको दिखाई दे सकते हैं, यानी कि आपको, अ, थोड़ा बहुत फॉल दिखाई दे सकता है।
ठीक है, ये बंदा फॉल कर सकता है, क्रैश हो सकता है। ठीक है, एक से डेढ़ परसेंट ये स्टॉक में भी प्रॉफिट बुकिंग और हो सकती है। क्लियर? तो कल के लिए चार इंट्राडे स्टॉक है, चारों चार इंट्राडे स्टॉक को फोकस कीजिए, वॉच लिस्ट पे रखिए, बंदे क्रैकडाउन हो सकते हैं। एंड ऑल इन ऑल, जैसे कि पहले भी आपको बोला था यस्टरडे के वीडियोस के अंदर कि पैनिक नहीं करना चाहिए, ठीक है, और स्टिल बोलूंगा पैनिक नहीं करना चाहिए। ओके, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।